यहां बात जब की है जब मोटू पतलू के मम्मी पापा मर चुके थे एक दिन मोटू पतलू से कहता है पतलू यार मुझे बहुत भूख लग रही है अपने घर में कुछ खाने को है तो दे दे यार फिर पतलू बोलता है नहीं मोटू अपने घर में कुछ भी नहीं है खाने को थोड़ा आटा रखा हुआ था जिसकी मैंने कल रात को ही रोटी बना दी अब अपने घर में कुछ भी नहीं है खाने को पतलू अगर आज अपने मम्मी पापा जिन्दा होते तो आज अपन दोनों को ऐसा दिन देखना नहीं पड़ता और नहीं ऐसे भूखे रहना पड़ता हाँ मोटू जिन बच्चों के मम्मी पापा है वो बच्चे कितने खुश नसीब है फिर दोनों बिचारे वोटू पतलू भूखे ही सो जाते हैं फिर अगले दिन सुबा जब मोटू पतलू सो के उठते हैं तो पतलू मोटू से कहता है मोटू में काम धोंडने के लिए बाहर जा रहा हूं फिर मोटू बोलता है पतलू तुम छोटे हो तुम्हें कुछ काम भी नहीं आता तुम्हें कौन काम देगा मोटू में काम करने नहीं जाओंगा तो अपन भूखे ही मर जाएंगे मुझे कुछ ना कुछ तो काम मिल ही जाएगा या कहकर पतलू अपने घर से निकल जाता है पतलू को बहुत घूमने के बाद भी कोई काम नहीं मिलता क्योंकि पतलू बहुत छोटा था तो उसको कोई काम नहीं दे रहा था तो पतलू दुखी होकर एक पेड के नीचे जाकर बैठ जाता है और सोचता है मुझे ऐसे तो कोई काम नहीं देने वाला और मुझे कुछ काम भी नहीं आता क्योंना मैं भीक मांगने का काम कर लू पतलू यह सब सोच कर पतलू अपने घर चला जाता है और अगले दिन सुबह से भीक मांगने बैठ जाता है आते जाते लोग पतलू को कुछ पैसे दे जाते और ऐसा करते करते कुछ दिन बीच जाते हैं. फिर एक दिन मोटू पतलू से कहता है पतलू परोस वाले अंकल बोल रहे थे कि तू भीख मांगता है, कोई काम नहीं करता. मोटू यार तू ही बता मुझे कौन काम देगा और मुझे कौन सा काम आता है जो मैं काम कर लू जिससे अच्छा मैंने भीख मांगना चालो कर दी फिर मोटू बोलता है पतलू तू शहर में किसी के घर जा और बहां जाडू पोछे का काम कर फिर पतलू अगले दिन शहर चला जाता है और पतलू एक घर में जाकर बोलता है मिन साहब मुझे काम पर रख लो मैं आपके घर के सारे कपड़े साफ कर दूगा सारे घर में जाडू पोछा कर दूगा प्लीज आप माना मत करना क्या कि हम दोनों भाई अनात है मुझसे मेरे भाई को रोज रोज ऐसे भूखे सोते देखना अच्छा नहीं लगता खिर पतलू की यह सब बाते सुनकर उस औरत को पतलू पर दया आ जाती है और वहाँ पतलू को काम दे देती है फिर पतलू रोज सुभा उनके घर काम करने जाता और शाम होते ही अपने घर वापस आ जाता एक दिन उस औरत का पती उस औरत से बोलता है भाग्यवान तुम्हें पता है यह पतलू खाना बहुत अच्छा बनाता है मेरे होटल के शेफ भी ऐसा खाना नहीं बनाते क्यों ना मैं इसे अपने होटल में खाना बनाने के लिए ले जाओ फिर उसकी पतनी बोलती है हाँ आप उस बच्चे को अपने साथ ले जाओ क्योंकि वहाँ दोनों भाई अनात है उनका भी काम हो जाएगा और आपका भी काम हो जाएगा मैं पतलू के बड़े भाई से बात कर लूँगी इस तरह पतलू को काम मिल गया और वहाँ दोनों भाई खुशी खुशी अपनी जिन्दगी बिताने लगे